नमस्कार दोस्तों, भारत के अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएँ। और दोस्तों, इन शुभकामनाओं के साथ मेरे मन मस्तिष्क में एक विचार आया कि जब हम विकसित भारत दो की बात करते हैं, जो पिछले कुछ समय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी एक सपना हमें दिखाया, तो वास्तव में ये विकसित भारत दो कैसा होगा या कैसा होना चाहिए। एक सामान्य नागरिक के रूप में आज की इस वीडियो से मैं अपने विचार व्यक्त करना चाहता हूँ। हो सकता है आप मेरे विचार से सहमत हो, असहमत हो। बात सहमति असहमति से भी बियॉन्ड ये है कि यदि आपको इनमें से कुछ विचार अच्छे लगें तो आप उन्हें अपनाने में आगे बढ़ें, और यदि आपको लगे कि Anoop Bhatia को यहाँ सुधारना चाहिए तो आप मुझे सुधारने के लिए कमेंट्स में अपने कंट्रीब्यूशन भी लिखें। तो आई होप इस थीम पर मैं आपको लिए चलता हूँ। आगे विकसित भारत दो कैसा हो, इसकी क्या संकल्पना हो सकती है अपार्ट फ्रॉम जो हम मार्केट में सुनते हैं, उसके अलावा ये बातें मैं आज की इस वीडियो से आपके समक्ष रखता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले बात करना चाहूँगा कि यदि मैं अपनी नज़र से देखूँ कि हाँ, एक सामान्य नागरिक के रूप में मैं भारत को दो हज़ार सैंतालीस में कैसे देखना चाहता हूँ। हम बात करते हैं कि भारत एक डेवलप कंट्री होना चाहिए। अब डेवलप कंट्री की कोई ऑफिशियल डेफिनेशन नहीं होती दोस्तों, उसको समझने के कई अलग-अलग तरीके हो सकते हैं कि पर कैपिटा इनकम कितनी हो सकती है, जीडीपी उस कंट्री की क्या होगी, उस देश के लोगों का रहन रहन सहन का स्तर क्या हो सकता है। मेरा मानना है सबसे पहली सबसे महत्वपूर्ण बात है कि भारत गरीबी मुक्त भारत के रूप में दो हज़ार सैंतालीस तक तैयार हो। अब इस क्वेश्चन को ऐसे समझिए कि हम में से ज्यादातर लोग ये समझते हैं कि ये सरकार का दायित्व है कि भारत गरीबी मुक्त भारत हो। नो डाउट सरकारों का कंट्रीब्यूशन होना ही चाहिए, पर सरकारों के कंट्रीब्यूशन के साथ-साथ गरीबी मुक्त भारत कैसे बने, उसके लिए रोजगारों का सृजन कैसे हो, उसके लिए कैसे ज्यादा से ज्यादा व्यक्तियों के हाथ में वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन हो, ये पॉलिसी मेकिंग बनाना बहुत जरूरी है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ दोस्तों कि दो हज़ार सैंतालीस में जब हम विकसित भारत की संकल्पना रखते हैं तो उसकी सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है कि जब मैं अपने आसपास कहीं देखता हूँ किसी बच्चे को भीख मांगते तो मेरा मन बड़ा दुखी हो जाता है कि अरे, आज हम कहते हैं कि हम विकसित भारत की ओर बढ़ चले और हमें सड़क पर किसी रेड लाइट पर कोई छोटा बच्चा भीख मांगते दिखाई देता है तो ये बड़े दुख की बात है। और इस संदर्भ में आपका मेरा कंट्रीब्यूशन क्या हो सकता है, ये विचार करने योग्य है। ऐसे नियम, ऐसे लॉ बनने चाहिए कि जिस प्रकार ये सुनिश्चित हो कि ऐसे बच्चे न रहें, वंचित बच्चे न रहें जिनको गरीबी की वजह से पढ़ने का मौका नहीं मिले, जो गरीबी की वजह से कुपोषण के शिकार हों। देखिए दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपके समक्ष रखता हूं कि मेरा व्यक्तिगत रूप से मानना है कि बच्चे हमारे देश का भविष्य हैं, ये आप भी मानते हैं, मैं भी मानता हूं। अब अगर हमारे बच्चे ही वंचित हैं शिक्षा से या किसी वजह से वो कुपोषण के शिकार हैं, तो हम अपने देश का भविष्य कैसे लिख रहे हैं? तो मुझे लगता है कि भारत की विकसित भारत होने की नींव दो हज़ार सैंतालीस की यदि आज से शुरू हो रही है तो उसमें बच्चों का कल्याण सबसे महत्वपूर्ण है, जिस पर हमें ध्यान केंद्रित करना ही होगा। अगली प्रायोरिटी, अगली प्राथमिकता जो मुझे लगी मैं आपके समक्ष रखता हूं वो है दोस्तों बेरोजगारी मुक्त भारत। अब बेरोजगारी तो दोस्तों यूएस में भी चलती है, बेरोजगारी के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो जिस तरीके की हमारे यहाँ पर एक डेमोग्राफिक डिविडेंड जिसे हम कहते हैं कि हमारे यहाँ पर युवा जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, तो दोस्तों युवा जनसंख्या होना एक पॉजिटिव बात अवश्य है, परंतु क्या वो युवा जनसंख्या को हम प्रॉपरली जो वो डिजर्व करते हैं वो एम्प्लॉयमेंट दिला पा रहे हैं नहीं, बहुत ज़रूरी है। फॉर एन एग्जाम्पल, गवर्नमेंट का कोई छोटा सा, आ, मैंने कई बार ऐसा सुना कि से पियोन लेवल पर, फोर्थ क्लास लेवल पर कोई भर्ती निकली और उसमें किसी ग्रेजुएट ने या किसी पोस्ट ग्रेजुएट तक ने एप्लीकेशन फाइल कर दिया कि साहब कहीं मेरी ये नौकरी लग जाए। अब आप समझिए सर ये कितना बड़ा गैप है जिसको दूर करना जरूरी है कि जो व्यक्ति जो कैपेसिटी डिजर्व करता है, जो जॉब डिजर्व करता है, उसको वो जॉब मिलना चाहिए। तो बेरोजगारी मुक्त भारत की संकल्पना विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस तैयार करने के लिए बहुत जरूरी है। ये दोस्तों अब बात करता हूं जनसंख्या नियंत्रित भारत का। हमारे यहाँ जनसंख्या विस्फोट मुझे लगता है बहुत हद तक हो चुका है। अब आप कहेंगे कि अनूप जी हम, हम भी इस बात से अवगत हैं कि इंडिया वर्ल्ड में नंबर वन कंट्री है आज की डेट में, और कई बार डेटा में आप ये भी सुनते हैं कि एक साल में एक ऑस्ट्रेलिया इंडिया इतनी पॉपुलेशन बढ़ा लेता है। देखिए दोस्तों, इसी स्तर पर हमारी जनसंख्या अगर बढ़ती रही तो निश्चित रूप से संसाधनों के अभाव में हम सब आपस में लड़ने लगेंगे, और वो चीज़ आज 2024 में भी आप फील कर रहे हैं, तो दो हज़ार सैंतालीस तक अगर हमने कोई नियंत्रण नहीं स्थापित करा तो क्या परेशानी हो सकती है, यू कैन अंडरस्टैंड. मुझे लगता है भारत को विकसित भारत बनने के लिए जनसंख्या पर प्रभावी नियंत्रण स्थापित करना होगा, ताकि भारत के संसाधनों का बेहतर प्रयोग जो वर्तमान जनसंख्या है उसके लिए सुनिश्चित किया जा सके। हरा भरा स्वस्थ भारत विकसित दो हज़ार सैंतालीस, विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस की जब संकल्पना मैं करता हूं दोस्तों, हालांकि ये मेरी संकल्पना नहीं है, ये आपकी भी उतनी है जितनी मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट है। हरा भरा वर्ड मैंने क्यों यूज किया कि अगर आप देखेंगे कि जिस तरह से हमारे शहरी विकास बढ़ता चला जा रहा है, शहर बढ़ते जा रहे हैं, शहर गांव निकलते जा रहे हैं, शहर जंगल निकलते जा रहे हैं, तो दोस्तों हरियाली का अभाव होना स्वाभाविक है।
किस प्रकार हम अपनी धरती को, अपने भारतवर्ष को हरा भरा बनाए रखें ताकि एनवायरनमेंट संबंधी पिछली गर्मियाँ आप सबने देखी हैं कि भारत में गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है टेम्परेचर, और ये केवल भारत की समस्या नहीं है, ग्लोबल समस्या है। तो हो सकता है आप और मैं कहें एक तरीके से कि साहब ठीक है, विश्व के इतने नेता हैं बड़े बड़े, वो आपस में मिलजुल कर जो तय करेंगे वो रूपरेखा पर ज़्यादातर लोग चलेंगे। पर मेरा मानना है आपको मेरे को हर साल पेड़ लगाने से कौन रोकता है, हरियाली बढ़ाने से कौन रोकता है? मुझे लगता है विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस की संकल्पना के लिए आपको मेरे को स्वयं पेड़ लगाने की मुहिम शुरू कर, शुरू करनी पड़ेगी और हम जितना इसमें एक्टिव होते जाएँगे हम सुनिश्चित कर पाएँगे कि हमारा भारत हरा भरा हो। अब यदि मैं स्वस्थ भारत की बात करता हूँ दोस्तों, तो स्वस्थ भारत कब हो पाएगा? जब हमारे लोगों के, हमारे भारतवर्ष के लोगों का जो रहन सहन का स्तर है उसमें क्वालिटी फूड हो। अब आप कहेंगे अनूप जी क्वालिटी फूड से आपका क्या मतलब है? दोस्तों हाइजीन हम सब लोग अपने घरों में मेंटेन करते हैं, पर जो फूड उग रहा है वो किस रासायनिक पदार्थ के उपयोग से उगा है, यू ऑल कैन अंडरस्टैंड कि उसका कैंसर के रूप में कितना विकराल स्वरूप हम लोग पिछले कुछ समय में लगातार देखते आ रहे हैं, जो एक विकराल समस्या के रूप में आने वाले समय में हमारे समक्ष खड़ा होगा। तो जब हम विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस की बात करते हैं तो न केवल हम ये कहें कि आज भी भारत अन्न के रूप में बहुत हद तक समृद्ध है, पर अन्न की समृद्धता केवल अन्न की उपलब्धता नहीं है। अन्न ऐसा उपलब्ध हो जो कि ऐसे तरीकों से उगाया गया हो जो कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो, जिसमें कीटनाशकों का उपयोग कम किया गया हो। ये बहुत बड़ा चैलेंज है दोस्तों। मैं नहीं कह सकता कि ये समाधान जो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ या जो मैं प्रॉब्लम आपके समक्ष रख रहा हूँ ये मेरे कहने मात्र से सॉल्व होगी, लेकिन जब चर्चा होती है, आपके मेरे जैसे लोग जब चर्चा में ये बातें लेके आते हैं तो कहीं ना कहीं वॉइस आगे तक बढ़ती है और फिर उन विषयों पर काम भी शुरू होते हैं। तो हरा भरा स्वस्थ भारत विकसित दो हज़ार सैंतालीस तक, और न केवल तब तक बल्कि उससे पहले भी होना सुनिश्चित करना आपकी मेरी जिम्मेदारी रहेगी। दोस्तों एक बहुत बड़ा मुद्दा उठाना चाहता हूं, सामाजिक सुरक्षा साकार भारत। आप कहेंगे अनूप जी सामाजिक सुरक्षा साकार भारत से क्या मतलब है आपका? फॉर एन एग्जाम्पल, मैं एक सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हूं, आप हो सकता है प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय हूं। आजकल तो बहुत सारे गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉय भी जो अपॉइंट होते हैं उन्हें भी पेंशन केवल एनपीएस में उनके किए गए कंट्रीब्यूशन से आएगी। यानी आपको मेरे को ये विश्वास नहीं है कि हम अपने एक्टिव जीवन में जो काम करते हैं उसमें जो कमाई करते हैं, क्या वो कमाई सफिशिएंट रहेगी क्या कि जिस दिन मेरी रिटायरमेंट की एज आए, सुपर एनुएशन एज आए, से सिक्सटी ईयर्स, उस दिन मेरे पास में एक पेंशन की व्यवस्था हो कि हाँ सरकार मुझे उस दिन दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार मेरे आर्थिक स्तर के अनुरूप मुझे दे दे, या कोई ऐसी पेंशन स्कीम हो जिससे मुझे वो पैसा मिल जाए। दोस्तों इस तरीके की सामाजिक सुरक्षा का मैं मानता हूं हमारे भारतवर्ष में नितांत अभाव है। और आप जब विकसित देशों से तुलना करेंगे तो बहुत से विकसित देशों में सामाजिक सुरक्षा की ये स्कीम्स लागू हैं, जिसकी वजह से वहाँ के लोग अपने वर्तमान जीवन को भी एंजॉय कर पाते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि हम ज़्यादातर लोग भारतवर्ष में भविष्य के लिए जोड़ते जोड़ते, इकट्ठा करते करते चलते रहते हैं, क्योंकि पता नहीं कोई ऐसा समय आ जाए जब कठिन समय हो तो हमें उस समय के लिए वो पैसा ज़रूरत पड़े, हमें पेंशन कौन देगा, हम पैसा इकट्ठा करते रहें। तो अगर एक सामाजिक सुरक्षा की कोई गारंटी आपको मेरे को उपलब्ध होती है तो मुझे लगता है वो हमारे विकसित भारत की संकल्पना को सही मायने में सिद्ध करेगी। दोस्तों, बात करता हूँ भ्रष्टाचार मुक्त भारत, क्योंकि जैसे ही मैं ये बोलता हूँ तो आप कहेंगे कि अनूप जी ये तो एक जुमला है, संभव नहीं है। हो सकता है ये जुमला किसी दिन संभव हो जाए और यदि विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस बनाना है तो इसे सिद्ध कर। एक उदाहरण देता हूँ आपको कि बहुत सी जगह पर ऐसा भी हुआ कि भारत सरकार ने फेसलेस असेसमेंट की प्रक्रिया शुरू करी। बहुत हद तक उससे जो एक करप्शन कहीं हुआ करता था वो कंट्रोल हुआ। ऐसे प्रोसेसेस धीरे-धीरे अपने आप कंट्रोल के रूप में टाइट होंगे और मुझे उम्मीद है कि भारत दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत की सीढ़ी पर जब पहुँच चुका होगा, विकसित भारत जब बन चुका होगा, तो भारत एक भ्रष्टाचार मुक्त भारत होगा। हो सकता है ये एक स्वप्न हो, परंतु इस स्वप्न तक पहुँचने के लिए आपका मेरा कंट्रीब्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दोस्तों, सबको शिक्षा एवं समान अवसर, ये दो बातें मैं यहाँ आपसे करना चाहता हूँ विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस की संकल्पना में। सबको शिक्षा कितनी जरूरी है वो आपसे मेरे से अच्छा कोई नहीं समझता कि हाँ साहब, सबको शिक्षा मिले, कि हर व्यक्ति को पढ़ाई के लिए एक उपलब्धता हो, उसके पास में संसाधन उपलब्ध हो, अच्छी से अच्छी पढ़ाई सबको उपलब्ध हो। मैं ऐसा समझता हूँ दोस्तों, अगर हमारे देश की इतनी बड़ी जनसंख्या को हम वेल लिटरेट कर पाएँगे तो हमारे देश का विकास कितनी तेजी से होगा। मैं तो मानता हूँ उस परिस्थिति में दो हज़ार सैंतालीस से पहले भी हम डेवलप कंट्री बन सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात, समान अवसर मैं क्यों बोल रहा हूँ, हो सकता है समान अवसर से आप आरक्षण के साथ उसे लिंक करके देखें। मैं एक दूसरे तरीके से इस बात को रखता हूँ कि इससे आपका मेरा घर का जो एक हमारा बच्चा है वो डॉक्टरी करना चाहता है, उसको कोई रिजर्वेशन बेनिफिट नहीं है, किसी और को रिजर्वेशन बेनिफिट मिल सकता है। रिजर्वेशन मिले नहीं मिले मैं उस बहस में नहीं जा रहा। बहुत सी पिछड़ी जातियाँ जिनका उत्थान आवश्यक है तो वहाँ रिजर्वेशन की आवश्यकता है, मैं इस बात से सहमत हूँ। लेकिन यदि कोई बच्चा जो कम परसेंटेज पर रिजर्वेशन का बेनिफिट लेकर के डॉक्टर बन सकता है या कोई सरकारी अधिकारी बन सकता है, एक बच्चा जो उससे अधिक परसेंटेज रखता है वो भी डिजर्व करता है कि मैं भी डॉक्टर बनूं, लेकिन हमारे यहाँ पर सीटें लिमिटेड हैं। वो व्यक्ति निकल करके जाता है प्राइवेट कॉलेज में, अगर उसे जाना है तो प्राइवेट कॉलेज में जाना है, बहुत पैसे खर्च करने हैं। तो देखिए दोस्तों, समान अवसर कहाँ उपलब्ध हुआ? मुझे लगता है अगर एक बच्चा पढ़ रहा है और वो कल देश के डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करेगा तो उसको भी डेवलपमेंट का समान अवसर मिलना चाहिए। हो सकता है आप मेरी बात से सहमत ना हो और आप मुझे विरोध दर्ज करा सकते हैं कमेंट में, मैं उसके लिए रोकूँगा नहीं आपको। लेकिन दोस्तों, समान अवसर is a very important, equal opportunity is a very important aspect which should be available when we say that okay now our country is developed country. जो व्यक्ति जो कार्य करना चाहता है उसको वो कार्य करने की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए कि हाँ, मैं एक इंजीनियर बनना चाहता हूँ, मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ, मैं एक चार्टर अकाउंटेंट बनना चाहता हूँ, मैं लॉयर बनना चाहता हूँ, और उसको बेसिक संसाधन आराम से मिले ताकि वो जिस एरिया में अपना प्रोग्रेस करना चाहता है वो प्रोग्रेस करने का मौका उस व्यक्ति को मिले। मुझे लगता है विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस के लिए ये कॉन्सेप्ट बहुत आवश्यक है। दोस्तों, आपको फिर एक मुस्कान आएगी कि जब अनूप भाटिया बोलेगा स्वच्छ राजनीतिक जीवन भारत की विकसित भारत संकल्पना दो हज़ार सैंतालीस के लिए कितना आवश्यक है। आपका मेरा ऑलरेडी ये अनुभव था, है और शायद आने वाले समय में भी रहे कि किस प्रकार हमारे यहाँ पर नेतागण अपने परिवारजनों को ज़्यादा पूछते हैं या उन्हीं को वीआईपी का होने का बेनिफिट मिलता है और आम जनता वही धक्के खाती रहती है। मुझे लगता है दोस्तों, कभी मैं यूके के लिए ऐसा सुनता हूँ कि यूके में मेरे कुछ परिचित हैं तो वो कहते हैं कि साहब हम ट्रेन में जा रहे हैं तो ट्रेन में ही हमारे साथ में वहाँ का जो एमएलए एमपी है वो भी ट्रैवल कर रहा है एक साधारण नागरिक के रूप में। जबकि हमारे यहाँ पर जैसे ही कोई एक पार्षद भी बनता है तो वो अपनी गाड़ी पे सबसे पहले लिखवाता है पार्षद। फिर लाल बत्ती तो थोड़ी आजकल कंट्रोल हो गई, पर हर किसी को इच्छा तो होती है कि किसी न किसी रूप में वीआईपी का स्टेटस उसे मिले। दोस्तों, ये जो राजनीतिक जीवन है हमारे यहाँ पर लोगों का, जो बहुत हद तक मैं दूषित ही मानता हूँ उसको, उसको स्वच्छ राजनीतिक जीवन बनना ही पड़ेगा। और स्वच्छ राजनीतिक जीवन बनने का मुख्य आधार है कि कोई राजनेता जब अपने व्यक्तिगत स्वार्थ से न जाए, समाज सेवा, राष्ट्र सेवा, देश सेवा, राज्य सेवा के लिए पहुंचेगा, तभी देश वास्तविक अर्थों में विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस बन पाएगा। दोस्तों, एक और पॉइंट आपको जोड़ूँगा, अब आपका ज्यादा समय नहीं लूँगा। नैतिक आचरण युक्त भारत हो यदि विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस ही हमें बनाना है तो। आप कहेंगे अनूप जी आपने नैतिक आचरण पर इतनी बात क्यों करी? आप देख लीजिए सर, भारतीय समाज में महिलाओं के प्रति व्याप्त अपराध कितने अधिक हैं।
तो क्या एक अच्छा नैतिक आचरण होना नहीं चाहिए अगर हमें महिलाओं के प्रति अपराध को रोकना है? आप कहेंगे अनूप जी दंड संहिता में कड़े प्रावधान किए जाए। बिल्कुल सर, लेकिन क्यों ना ऐसा किया जाए कि दंड संहिता से पूर्व हमारे जो बच्चे बड़े हो रहे हैं, हम उन बच्चों को ऐसे संस्कार दें कि उनमें एक अच्छे नैतिक आचरण का विकास हो। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अंग्रेजी माध्यम की व्यवस्था में हम लोग आज इतने रत हो गए कि हम बहुत हद तक अपनी भारतीय मूल संस्कृति, जो कि नैतिक आचरण युक्त, नैतिक आचरण से ओतप्रोत व्यवस्था थी, उसको हमने ताक पर रख दिया है और इसका बहुत बड़ा नुकसान भारत को आज हो रहा है। मुझे लगता है अगर भारत को वास्तविक शब्दों में, वास्तविक अर्थों में विकसित भारत बनना है तो भारत के लोगों के मोरल कैरेक्टर में डेवलपमेंट की बहुत गुंजाइश है, जिस पर उन्हें, आपको, मुझे, सबको काम करना होगा। अंत में दोस्तों मैं कहूँगा कि आप और मैं जब स्वतंत्रता दिवस पर शान से झंडा लहराते हैं तो हमें ये ज़रूर ध्यान रखना है कि हमारे इस देश की आज़ादी के लिए, क्योंकि हमने तो वो संघर्ष किया ही नहीं, हमारे इस देश की आज़ादी के लिए हमारे क्रांतिवीरों ने कितना संघर्ष किया है। क्योंकि हमने वो चीज़ देखी नहीं होती, हम केवल कल्पना ही कर सकते हैं, वो भी हम प्राय नहीं करते। तो हम गर्व से कहते तो अवश्य हैं मेरा भारत महान, पर कई लोग इसी का मखौल ऐसे भी उड़ाते हैं, मेरा भारत महान, सौ में से अस्सी बेईमान, पर मेरा भारत महान। दोस्तों हम केवल राष्ट्रीय पर्व 15 अगस्त और 26 जनवरी की बधाइयाँ दे करके एक दूसरे को खुश नहीं हो सकते। हमें ये सोचना बहुत आवश्यक है कि किस प्रकार राष्ट्र की प्रगति में हम योगदान कर सकें। आप बोलेंगे अनूप जी आप इतना भाषण दे रहे हो, आप क्या करते हो? अच्छा क्वेश्चन है सर, मेरे पर भी उतनी जिम्मेदारी है जितनी आप पर जिम्मेदारी है। मैं एक उदाहरण देता हूं, हो सकता है मेरी ये बात आपको नहीं भी पचे। फॉर एन एग्जाम्पल, मैं अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू बहुत सारी इनकम टैक्स संबंधी समस्याओं पर बोलता रहता हूं समय समय पर, ऐसा करिए, ऐसा मत करिए, ध्यान रखिए। मुझे लगता है जितनी मेरे पास में छोटी सी नॉलेज है एज अ सीए, मैं उस नॉलेज से जनता की सेवा कर सकता हूं ताकि वो गलत प्रोसिक्यूशन में, प्रोसीजर में, पेनल्टी में, इंटरेस्ट में न फंसे। और मैं अगर उन्हें कह रहा हूं आप कैश न जमा कराएं, कैश ट्रांजैक्शन न करें, तो मैं अपनी ओर से जो छोटा सा कंट्रीब्यूशन एडवाइजरी के रूप में मेरे भारत महान बनाने के लिए कर सकता हूं, वो कोशिश कर रहा हूं। It doesn't end here, my responsibilities are too high. मुझे पेड़ भी लगाने हैं, मुझे अपने बच्चों को योग्य बनाना है, नैतिक आचरण उनका अच्छा करना है, मुझे किसी को रोजगार प्रदान करना है, ऐसी भी सोच। अगर मुझे लगता है कोई बच्चा गरीबी की वजह से सड़क पर मांग रहा है तो मुझे कोशिश करनी है कि मैं उस बच्चे की शिक्षा के लिए क्या व्यवस्था कर सकूं। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि आपको भाषण देना शायद मेरे लिए आसान हो, पर मेरे पर उतनी ही जिम्मेदारी है जितनी पर आप पर है। और मैं भी कोशिश करूंगा यहाँ पर कि मैं मेरा भारत महान बनाने के लिए लगातार प्रयासरत रहूं। आप भी ये संकल्प आज के इस पावन दिवस पर लें और भारतवर्ष को वास्तविक अर्थों में विकसित भारत बनाने में अपना अतुलनीय योगदान अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।